हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ एक और दूसरा चैनल है Free Stock Market Classes करके, अगर आप चाहो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके यहाँ पे रख सकते हो। यहाँ पर भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ कल सुबह इस चैनल के ऊपर एक वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड होने वाला है, तो उसको बिल्कुल भी मिस मत कर लेना, रिमाइंडर सेट करके यहाँ पे रख लेना। तो चलिए फिलहाल तो इस वीडियो को हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही शानदार रिपोर्ट के बारे में। अगर आप Stock Market में हो, आप सभी लोगों को पता है as a long term investor अलग-अलग प्रकार के बिजनेसेस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलते रहते हैं एंड अलग-अलग टाइप के रिपोर्ट्स भी उन बिजनेसेस के ऊपर आते हुए देखने को मिल जाते हैं, जिसके चलते हमें पता चल जाता है कि कौन सा बिजनेस शायद से अच्छा कर सकता है। एंड उसी बिजनेसेस के शेयर्स अगर आप खरीद के रखते हो तो आपको लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा फायदा यहाँ पे हो सकता है। नो डाउट रिपोर्ट को हम लोग ब्लाइंडली कॉपी यहाँ पे नहीं करते, बट हम लोगों ने इग्नोर भी करना नहीं चाहिए कि एग्जैक्टली रिपोर्ट कहने की क्या कोशिश करें। एंड उसके बाद हमें ने, हम लोगों ने क्या करना है, खुद का दिमाग ब्रेन इस्तेमाल करना होता है कि किस हद तक ये रिपोर्ट सच साबित हो सकती है एंड अकॉर्डिंगली यहाँ पे डिसीजन लेना होता है। सो रिपोर्ट है किसकी, तो रिपोर्ट है टीम लीज डिजिटल की। एंड अगर रिपोर्ट की अगर हम लोग बात करें तो किस सेक्टर से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड ये रिपोर्ट सामने आ रही है, तो दोस्तों वो रिपोर्ट है यहाँ पे gaming इंडस्ट्रीज के बारे में। यस, gaming इंडस्ट्री ये यहाँ पे आप सभी लोगों को पता है एक, अ, मतलब फ्यूचर का एक नया सेक्टर देखने को मिल रहा है। ये एक ऐसी इंडस्ट्री है जो कि इसके पहले भी थी, बट अभी भविष्य की अगर हम लोग बात करें इसमें एक अर्निंग पर्सपेक्टिव्स के और से यहाँ पे देखा जाता है। अगर हम लोग हमारे ज़माने की बात करें पुराने, तो हम लोग ऐसे ही वीडियो games खे-, खेला करते थे just for a time pass. But अभी की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो आपको पता है कि ये टाइम पास सिर्फ टाइम पास नहीं रह चुका है। gaming इंडस्ट्री की बात करें तो ये फुल फ्लेजेड एक बिजनेस बन चुका है। एक फुल फ्लेजेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो इसमें लोगों को जॉब मिलती हुई देखने को यहाँ पे मिल जाती है, अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो। एंड इसी के हिसाब से अगर हम लोग बात करें, ये जॉब का जो डेटा है ना, रिक्वायरमेंट, ये और भी बढ़ते हुए यहाँ पे जा रहा है। सो, यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा, रिपोर्ट में यहाँ पे बताया जा चुका है कि इंडिया में आने वाले समय में ये जो gaming इंडस्ट्री है और भी ज़बरदस्त तरीके से हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। अगर मैं gaming इंडस्ट्री की बात करूँ ना तो वर्ल्ड में इंडिया सेकेंड नंबर पे आते हुए देखने को मिल जाती है। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना कि नंबर वन पे कौन सी कंट्री यहाँ पे आती है जहाँ पे games सबसे ज़्यादा खेले यहाँ पे जाते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि जो रिपोर्ट में यह सारी, सारी चीज़ें मेंशन की गई है कि gaming इंडस्ट्री से रिलेटेड जो जॉब्स है वो मैसिव लेवल पे बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। मैसिव लेवल पे मतलब देखिए, अ, सिर्फ गेम खेलना ये कोई जॉब नहीं है, गेम बनाना भी आप सभी लोगों को पता है, गेम बनाना भी यहाँ पे पड़ता है, उसी के साथ साथ डिज़ाइन करना पड़ता है, इंजीनियरिंग भी उसमें लगती है यहाँ पे, सारी चीज़ें जो यहाँ पे लगती है, मतलब उससे रिलेटेड जो जितना यहाँ पे जॉब का रिक्वायरमेंट है वो लगातार बढ़ते जा रहा है। अभी फिलहाल gaming इंडस्ट्री में बात किया जाए रिपोर्ट के जरिए तो पचास हज़ार से ज़्यादा लोग यहाँ पे gaming इंडस्ट्री में जॉब करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। पचास हज़ार इंडिया के साइज़ के हिसाब से देखा गया तो कुछ भी नहीं है, बहुत ही कम है। एंड आने वाले समय में यही जॉब का जो डेटा है दोस्तों वो बहुत ही मैसिव लेवल पे यहाँ पे बढ़ने वाला है, क्योंकि पहले जिस चीज़ के लिए लोगों को gaming इंडस्ट्री से रिलेटेड काम करने के लिए पाँच लाख मिला करते थे, छः लाख मिला करते थे, अभी वहाँ पे वही पैकेज दस से बारह लाख, मतलब मोर देन डबल देने के लिए भी यहाँ पे कंपनीज रेडी है, क्योंकि डिमांड है, डिमांड है तो सप्लाई तो करना पड़ेगा। एंड इसी के चलते यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं gaming इंडस्ट्री आने वाले समय में ज़बरदस्त ग्रो यहाँ पे होने वाली है। सो, यहाँ पे ग्रोथ की अगर हम लोग बात करें तो बताया जा रहा है according to the report twenty to thirty percent growth हम लोग को gaming इंडस्ट्री में आने वाले समय में भारत में देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। एंड जहाँ पे इस प्रकार की इतनी बड़ी ग्रोथ रहेगी तो कंपनीज भी ग्रो करेंगी, कंपनीज ग्रो करेंगी तो उनका रेवेन्यू ग्रो करेगा, ऑब्वियसली प्रॉफिट ग्रो करेगा एंड सारी चीज़ें हम लोग को Stock Market के प्रति उनके शेयर्स में भी अच्छी खासी जंप देखने को मिलेगी। ये पूरा गणित फिलहाल तो यहाँ पे बताया जा रहा है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें इसी पॉइंट को अगर मैं और आगे लेकर चले जाऊँ तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है गेमर्स की कम्युनिटी होती है, अलग-अलग ग्रुप्स भी यहाँ पे बनाते हैं। तो भारत में वो जो कम्युनिटी है ना वो लगभग लगभग 48 करोड़ के आसपास है। कितने? 48 करोड़। इतना ज़बरदस्त हम लोग को वो कम्युनिटीज़ gaming से रिलेटेड देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो डेफिनेटली इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है कि भारत में यहाँ पे gaming इंडस्ट्री से रिलेटेड जो मतलब बिजनेस है वो बहुत बड़ा आने वाले समय में पाँच, दस, पंद्रह साल में बहुत बड़ा होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। क्योंकि पहले सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए गेम को देखा जाता था, अभी एज अ करियर भी बहुत सारे लोग gaming इंडस्ट्री को यहाँ पे क्या करते हैं, परस्यू करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो जहाँ पे करियर देखने को मिलेगा वहाँ पे रेवेन्यू भी तो रहेगा। So all over the globe की अगर मैं बात करूँ, ऑल ओवर दी वर्ल्ड की अगर मैं बात करूँ तो जो रेवेन्यू है gaming इंडस्ट्री से वो लगभग सत्रह लाख करोड़ से भी ज़्यादा है। कितना? सत्रह लाख करोड़ से भी ज़्यादा। एंड उसी सेक्टर की अगर हम लोग बात करें तो भारत सेकंड नंबर पे देखने को यहाँ पे मिल रहा है। हाँ, इसमें ये भी बात कड़वी सच्चाई ये है कि भारत में जो gaming फिलहाल जो देखी जा रही है वो यहाँ पे मतलब रेवेन्यू पर्पस से रिलेटेड इतना दे-, ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा है। बट आने वाले समय में हम लोग ज़रूर कह सकते हैं, रिपोर्ट के जरिए यही बताया जा रहा है कि बहुत सारे लोग अभी अर्निंग के चलते भी gaming इंडस्ट्री को ज़्यादा फोकस यहाँ पे करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो ये ज़रूर आने वाले स-, समय की अगर मैं बात करूँ तो एक नया इमर्जिंग सेक्टर भी करके यहाँ पे काम कर सकता है। प्लस उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को पता है किसी भी पर्टिकुलर सेक्टर में अगर ग्रोथ नज़र आती है जहाँ पे बहुत बड़ा बूम आने वाला है तो फॉरेन डायरेक्ट Investment वहाँ पे आ जाते हैं। सो FDI तो आप लोगों ने यहाँ पे सुना ही होगा। अभी एफ आई एस अलग बात होती है, FDI अलग बात होती है। अलग बात मतलब है तो दोनों विदेश के ही investors, बट एफ आई एस में क्या रहता है कि यूजुअली आप बोल सकते हैं कि एफ आई एस का जो Investment रहता है यूजुअली छोटा सा रहता है, As compare to the FDI. And कभी-कभी इनका जो Investment रहता है वो शॉर्ट टर्म टाइप का रहता है। कभी आपने देखा होगा कि एफआईएस पैसा लगाते हैं, नेक्स्ट मंथ देखेंगे एफआईएस पैसा निकाल रहे हैं, तो ये प्लस माइनस का खेल एफआईएस यहाँ पे करते रहते हैं। बहुत बार हम लोगों ने एफआईएस डीएस के डेटा में भी दिखा है। बट जो FDI जो रहते हैं, फॉरेन डायरेक्ट Investment, इनका जो पैसा रहता है ना दोस्तों, वो ऐसा रेगुलर बेसिस के ऊपर प्लस माइनस नहीं होता रहता है। उनका यूजुअली जो Investment रहता है ना वो लंबी अवधि के लिए रहता है, बहुत लंबी अवधि के लिए। एंड अगर हम लोग अगर वो डायरेक्टली इक्विटी में अगर इन्वेस्ट करते हैं तो आपको बताना चाहूँगा वो कुछ कुछ कंपनी में सीधा दस परसेंट से ज़्यादा हिस्सा भी खरीद लेते हैं। सो, इसीलिए दोस्तों यहाँ पे रिपोर्ट के जरिए ये भी बताया जा रहा है कि जो FDI है, फॉरेन डायरेक्ट Investors भी है, वो भी भारत में लगभग सात सौ अस्सी करोड़ यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं gaming इंडस्ट्री में। नो डाउट ऊपर नीचे यहाँ पे हो सकता है, बट इतना तो पक्का है दोस्तों कि यहाँ पे gaming इंडस्ट्री हम लोग को मैसिव लेवल पे ग्रो होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड इसी के चलते अगर आप Stock Market की अगर हम लोग बात करें तो कुछ शेयर्स हम लोग यहाँ पे एजुकेशनल पर्पज से रिलेटेड तो ज़रूर कवर करेंगे, क्योंकि हमें भी पता तो होना चाहिए कि अगर gaming इंडस्ट्री की बात की जा रही है तो उनमें कौन से शेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे सकते हैं। अगेन कहना चाहूँगा एज अ डिस्क्लेमर, ये कोई आपके लिए रिकमेंडेशन है कि आप जाके खरीदो या फिर बेचो करके, बट कौन से ऐसे शेयर्स है जो कि gaming इंडस्ट्री में अच्छा कर रहे हैं एंड कौन सा ऐसा स्टॉक है जो कि लीडिंग पोजीशन पे है, वो मैं आपके सामने यहाँ पे ज़रूर रखना चाहूँगा। फिलहाल देखा गया तो gaming इंडस्ट्री भारत में अभी तक इतना ज़्यादा भागते हुए देखने को नहीं मिल रहा है अगर हम लोग बात करें, बट भविष्य में ये इंडस्ट्री बहुत बड़ी बन सकती है। उसमें सबसे बड़ा प्लेयर हो सकता है लिस्टेड एंटिटी के हिसाब से नज़ारा टेक। यस, नज़ारा टेक की बात करें आज के दिन इसी रिपोर्ट के चलते साढ़े छः परसेंट की तेजी भी नज़ारा टेक में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। एक बार कॉर्पोरेट एक्शन भी यहाँ पे मिलते हुए देखने को मिला है। नो डाउट यहाँ पे डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, ये कंपनी मेरे पास भी है, बहुत ही छोटा सा क्वांटिटी मेरे पास है, बट ये कंपनी जब भी मैं आप लोगों को यहाँ पे स्टडी करने के लिए बताता हूँ, यहाँ पे मैं ज़रूर मेंशन करता हूँ ये कंपनी बहुत ज़्यादा रिस्की कैटेगरी में आती है। क्यों? क्योंकि इसका मार्केट कैप आप देख सकते हो केवल चार हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है एंड ऐसी कंपनी में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। अगर आप वॉलेटिलिटी को यहाँ पे नहीं समझ पाए तो आप ऐसी कंपनी में निवेश करके फंस जाओगे, मतलब फ्रस्ट्रेट हो जाओगे, आपको ऐसा लगेगा। मतलब मैं आपको दिखाना चाहूँगा एक साल का इसका डेटा चेक करो, ये देखिए 45% की गिरावट। तो क्या इसका अर्थ ये है कि इस कंपनी में कोई गड़बड़ चल रही है? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये है ही एक छोटी कंपनी स्मॉल कैप टाइप की, एंड स्मॉल कैप ऐसे ही चलते हैं। प्लस ऊपर से अगर आप इसके बिजनेस मॉडल को भी समझोगे तो gaming टाइप की कंपनी है। तो यहाँ पे अगर देखा गया, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि इंडिया में ये gaming का जो फीवर है, मतलब मैं online gaming अर्निंग के हिसाब से, रेवेन्यू के हिसाब से बात कर रहा हूँ, वो इतना नहीं है, वो फिलहाल फ्लैट ही चल रहा है। बट भविष्य में ये फीवर हम लोग को धीमे धीमे करके बढ़ते हुए देखने को मिलने वाला है। एक रिपोर्ट के जरिए मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि जितने डीमैट अकाउंट नहीं होंगे उससे ज़्यादा लोग gaming से रिलेटेड यहाँ पे आप लोगों को ट्रैफिक में देखने को यहाँ पे, मतलब इतना ज़्यादा gaming का ट्रैफिक रहेगा।
तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये कंपनियाँ कितना अच्छा फ्यूचर में कमा सकती है। प्लस अगर मैं नज़ारा टेक की बात करूँ तो सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट कौन सा है कि ये जो कंपनी बिल्कुल नई है, आईपीओ के थ्रू यहाँ पे बाजार में आई थी एंड यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग बहुत ही कम है, केवल 19% है। तो इसका अर्थ ये नहीं कि यहाँ पे कोई गड़बड़े करके, बट रिस्क बहुत ज़्यादा होती है। यहीं पे प्रमोटर होल्डिंग अगर मान लीजिए 19% के बदले अगर ये 69% होती तो हमारा कॉन्फिडेंस थोड़ा और बढ़ जाता कि अरे प्रमोटर का इतना बड़ा हिस्सा है तो वो और भी अच्छी तरीके से काम करेंगे, क्योंकि उनका सबसे ज़्यादा हिस्सा कंपनी में फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो फिलहाल अगर हकीकत की बात करें तो प्रमोटर केवल 19% है इस कंपनी में, एफआईएस की बात करें तो 10% है, डीआईएस की बात करें तो पाँच साढ़े पाँच परसेंट एंड पब्लिक का Investment हिस्सेदारी 65% यहाँ पे हम लोगों को नज़ारा टेक में ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जो कि इस कंपनी के लिए देखा गया तो सबसे ज़्यादा रिस्की फैक्टर है। तो इस पॉइंट को नज़रअंदाज आप लोगों ने नहीं करना है, स्टडी करते वक्त आप लोगों को ये पॉइंट ज़रूर पता यहाँ पे होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग gaming इंडस्ट्री की ही बात करें तो ज़ेंसार टेक, इस कंपनी को भी आप लोग रडार के ऊपर रख सकते हो। अगेन जो बाकी रिटेल इन्वेस्टर होते हैं उनकी तरह नहीं सोचना है अरे वो तो 600 का था, ये तो 200 का है, इसको कंसिडर कर लेते हैं। अगेन प्राइसिंग परसेंटेज देखकर डिसीजन नहीं लेना होता है, बिजनेस को समझना होता है, उसके अकॉर्डिंगली आगे बढ़ना होता है। सो ज़ेंसार टेक भी देखा गया, आप चाहो तो इसको भी स्टडी कर सकते हो। देन कैसीनो वाला stock Delta Corp, so Delta Corp की बात करें तो ये भी gaming इंडस्ट्री में देखने को आप मिल जाता है, आप चाहो तो इसको भी स्टडी कर सकते हो। एंड उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो ऑन मोबाइल ग्लोबल लिमिटेड, इस कंपनी को भी आप अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो। सो और भी अलग-अलग आप लोगों को gaming के स्टॉक्स देखने को मिलेंगे, बट प्रोबेबली ये चार कंपनीज हम लोगों को हमेशा रडार के ऊपर देखने को यहाँ पे मिल जाती है। एंड उसमें भी, उसमें से भी अगर हम लोग लीडर की बात करें तो वो नज़ारा टेक है, बट वो भी आप देख सकते हो कि कितनी छोटी कंपनी है एंड कितना ज़्यादा रिस्क उस कंपनी में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट इतना तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि gaming इंडस्ट्री भविष्य में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे कर सकती है, ये रिपोर्ट के जरिए सारी बातें देखने को मिल रही है। एंड इसके चलते अगर हम लोग बात करें तो FDI का भी बड़ा अमाउंट हम लोग को यहाँ पे इस सेक्टर में आते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो ज़रूर इन सारी चीज़ों को स्टडी कर लेना एंड अकॉर्डिंगली डिसीजन यहाँ पे ले लेना। सो वीडियो अच्छा लगे तो आप चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, जरूर प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे वीडियोस आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे ताकि आप Stock Market को थोड़ा सा आसान भाषा से यहाँ पे समझ सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।